पिछले वीडियो में हमने देखा कि हम लूप्स का इस्तेमाल करके, जो रिपीट Loop था यहाँ रिपीट टेन टाइम्स, इस किस्म के Loop का इस्तेमाल करके और स्विच Costume कमांड का इस्तेमाल करके जो हमारी स्प्राइट्स हैं, जहाँ जो स्प्राइट्स Costume बदलती हैं, उनको एनिमेट कर सकते हैं। जैसे हमने पिछले वीडियो में इस स्नेक को Costume इसकी जो दो थी स्नेक ए और स्नेक बी, इनको एक Loop में डाल के चेंज करके बीच में एक वेट कमांड डाल के एनिमेट कर दिया था। इसी Loop कमांड और स्विच Costume या नेक्स्ट Costume इनका यूज़ करके हम जो हैं देखते हैं कि और कैरेक्टर्स को कैसे एनिमेट कर सकते हैं। तो Scratch में क्या है कि जो स्प्राइट्स हैं उनमें से कुछ स्प्राइट्स ऐसे हैं जिनकी अलग अलग कॉस्ट्यूम्स हैं। जैसे ये एबी नाम की स्प्राइट की अलग अलग कॉस्ट्यूम्स हैं, पर ये एमन की नहीं है, एंडी की हैं, ये अनीना का डांस है। तो जिन स्प्राइट्स की Costume बदलती है उनमें हम ये स्विच Costume या नेक्स्ट Costume की कमांड को यूज़ करके जो है उनको और ज़्यादा अच्छा एनिमेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो हम कहानी बना रहे थे वहाँ हमारी जो ये बटरफ्लाई है, अगर हम बटरफ्लाई को सिलेक्ट करके यहाँ कॉस्ट्यूम्स में जाते हैं तो दे यहाँ पर हमारी बटरफ्लाई की दो कॉस्ट्यूम्स हैं, बटरफ्लाई Costume ए और Costume बी। और अगर मैं इनको तेज़ी से बदलता हूँ तो जैसा आप देख सकते हैं कि बटरफ्लाई अपने विंग्स जो है वो ऊपर नीचे कर रही है और इसलिए ऐसा लग रहा है जैसे कि वो फ्लाई कर रही है। तो हम ये जो Costume ए और बी हैं इनको अगर हम एक Loop में डालें तो हम इनको Loop में कैसे डाल सकते हैं कि हम पिछली बार हमने स्विच Costume यूज़ किया था, इस बार हम और सरल रख सकते हैं कि हमने ये नेक्स्ट Costume का ब्लॉक लिया और जितनी बार मैं इसको दबाता हूँ उतनी बार जो है वो अपने आप नेक्स्ट Costume, और बटरफ्लाई की दो ही कॉस्ट्यूम्स हैं ए बी, तो next costume A B costume बदलती रहती है। तो अगर अब हम इस नेक्स्ट Costume को एक Loop में डाल दें तो Loop हमें मिलता है कंट्रोल में, और जैसे या तो मान लो हम एक स्पेसिफिक नंबर ऑफ रिपीट्स का Loop लेकर आते हैं, जैसे ये टेन टाइम्स रिपीट है और हम इस वैल्यू को अंदर जाके बदल सकते हैं, फाइव भी कर सकते हैं, फाइव थाउजेंड भी कर सकते हैं। और अगर मैं इसको दबाता हूँ तो ये बदलता है, पर ये इतनी फास्ट बदल रहा है कि ठीक से दिख नहीं रहा है। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि वापस कंट्रोल में जाके जितनी बार Costume बदल रही है, उतने उसमें एक छोटी सी वेट डालनी है। तो मान लिया जाए मैं पॉइंट टू सेकेंड्स की वेट डालता हूँ और मैं रिपीट करता हूँ तो वो पाँच बार जो मेरी बटरफ्लाई है वो अपने विंग्स ऊपर नीचे कर रही है। पर कंट्रोल में ही एक और Loop है जो बहुत पावरफुल Loop है, जो है फॉरएवर। तो अगर हम ये फॉरएवर Loop लाते हैं और फॉरएवर Loop में के अंदर हम ये डाल देते हैं next costume wait for two seconds, और अगर हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो हमारी जो बटरफ्लाई है वो अपने विंग्स जो है फ्लैप कर रही है। और हम क्या कर सकते हैं Scratch में कि हम चाहते हैं कि एक तो ये सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस है जो एग्जीक्यूट होगा जहाँ बटरफ्लाई के डायलॉग्स हैं, वो भी when green flag clicked पे एग्जीक्यूट होगा। और हम वापस इवेंट्स में जाके कह सकते हैं कि ये जो दूसरा सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस है ये भी forever next costume change, ये भी ग्रीन फ्लैग दबाने पे ही एग्जीक्यूट हो। तो अगर अब हम इसको स्टॉप करके वापस दबाते हैं तो हमारी जो बटरफ्लाई है उसके अपने डायलॉग्स वगैरह भी चल रहे हैं और साथ ही वो अपने विंग्स भी फ्लैप कर रही है। अगर हम चाहते हैं कि विंग्स फ्लैप करते हुए जो बटरफ्लाई है वो आगे भी मूव करे, यानी ऐसा लगे कि वो विंग्स फ्लैप कर रही है और उड़ रही है, तो उसके लिए हम मोशन में जाके इसी Loop के अंदर एक move for ten move ten steps का कमांड की कमांड दे देते हैं। और अब अगर हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो जो हमारी बटरफ्लाई है वो फ्लैप भी करेगी और आगे भी बढ़ेगी। अब यहाँ दो बातें हैं, एक तो ये कि ये सीधी बटरफ्लाई इसलिए नहीं उड़ रही है क्योंकि इसका जो डायरेक्शन है ये यहाँ पर थोड़ा सा हमने एंगल पे दिया हुआ है। तो अगर हम चाहते हैं कि ये बटरफ्लाई सीधी उड़े तो हम इसको वापस 90 पे ला सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि जैसा हमने स्नेक के साथ कहा था कि अभी क्या हो रहा है कि जब ये इंस्ट्रक्शंस एग्जीक्यूट हो रही हैं तो जब ये नेक्स्ट शुरू होगा, अगर हम यहाँ पे नेक्स्ट इसको फिर से शुरू करेंगे तो बटरफ्लाई वहीं से उड़ना शुरू कर देगी जहाँ वो थी। हम ये नहीं चाहते हैं, हम चाहते हैं कि बिल्कुल वैसे ही जैसे स्नेक की एक स्टार्टिंग पोजीशन थी जो हमने एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स के हिसाब से बताई थी, वैसे ही हम चाहते हैं कि जो हमारी बटरफ्लाई की भी एक स्टार्टिंग पोजीशन हो। तो हम वापस अगर मोशन में जा रहे हैं तो हम अपनी बटरफ्लाई को ड्रैग करते हैं जो भी हम चाहते हैं उसकी स्टार्टिंग पोजीशन हो, और जैसे ही हम ड्रैग करते हैं ये अपने आप go to X and Y जो है कोऑर्डिनेट्स ये अपने आप ठीक हो जाते हैं। ये नीचे भी यहाँ दिखते हैं x minus one fifty seven Y ninety six, मैं इस और यहाँ पर भी यही है x minus one fifty seven Y ninety six. और मैं अगर इसको ज़रा भी हिलाता हूँ तो ये Minus one fifty six one zero six और इधर भी minus one fifty six one zero six अपने आप अपडेट हो गया है। तो हम इस वाली कमांड को लाके हम ये ड्रैग कर रहे हैं कि हम कह रहे हैं कि when green flag is clicked सबसे पहले go to this specific position x minus one one fifty six y hundred and six और उसके बाद फॉर एवर Loop के अंदर हमने कहा कि Costume बदलना टू सेकेंड्स की वेट करना और दस स्टेप आगे चलना। ये फॉर एवर Loop को अगर आप अलग से देखेंगे तो ये जो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस हैं, ये बार बार रिपीट होंगी कि Costume बदलेगी, दो सेकंड के लिए रुकेगी, दस कदम आगे बढ़ेगी, फिर अगली Costume आएगी इस तरीके से। तो अगर हम ये वापस डाल रहे हैं और अब अगर हम एग्जीक्यूट करके देखते हैं तो ये तीनों चीज़ें हमारी जो हैं, हमारा स्नेक भी मूव कर रहा है, बटरफ्लाई फ्लाई भी कर रही है और बटरफ्लाई अपने डायलॉग्स भी बोल रही है। अब मान लिया जाए कि हम यही चीज़ केवल स्टैटिक एक पोजीशन बदलना चाहते थे, तो अगर हम वापस डॉग पे जा रहे हैं तो उसने लास्ट सवाल पूछा था हमारी बटरफ्लाई ने कि वॉक पे चलोगे क्या, और अगर हम ये अपना डॉग सेलेक्ट करके डॉग की कॉस्ट्यूम्स देखते हैं तो एक तो यह है कि हम ये डॉग की भी वॉकिंग कर सकते हैं कि जब अगर हम बाद में डॉग को वॉक पे ले जाना चाहेंगे तो इनको कॉन्स्टेंटली बदल के दिखा सकते हैं कि जैसे कि हमारा डॉग जो है वो वॉक कर रहा है। पर डॉग का एक और एक्सप्रेशन है जो कि है थोड़ी जिज्ञासा का। तो जब उसने सवाल पूछा कि वॉक पर चलोगे क्या, तो हम ऐसा भी कर सकते हैं कि हम तब जाके कि हमारी बटरफ्लाई ने कहा वॉक पर चलोगे क्या दो सेकंड के लिए, तो हम वापस डॉग पे गए। हमने डॉग पर जो हमने पहले देखा था कि सबसे पहले हमारे को एक वेट डालनी पड़ेगी, तो हम वेट दो सेकंड की वेट, और उसके बाद हम कह सकते हैं लुक्स में जाके कि स्विच Costume टू, और हमें पता है कि वो डॉग सी Costume है, तो हमने सी Costume किया। तो अब देखिए क्या होगा कि हमने चलाया तो डॉग अपनी पोजीशन में था, बटरफ्लाई फ्लाई कर रही है, अपने डायलॉग्स बोल रही है, स्नेक एनिमेटेड तरीके से आगे जा रहा है, और जब वो लास्ट डायलॉग बोलेगी वॉक पर चलोगे क्या, तो जो डॉग है वो एक हैरान परेशान सा एक्सप्रेशन जो है वो दे रहा है।